जय हिंद आप सभी को। I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई बहुत खतरनाक लेवल पे कर रहे होगे, क्योंकि करनी पड़ेगी। अभी दो महीने बचे अपने प्रीलिम्स के लिए, साठ दिन है। तो एक बार देख लेते हैं कि हम लोगों का जैसे एक जनरल सा क्वेश्चन होता है, वैसे ये सारी चीज़ें मैं बोल चुका हूं कि आपके अपने लेवल पे डिपेंड करती हैं। हमारा काम क्या है, हम लोग आपको वो चीज़ें बता रहे हैं जिससे एक आपको इन्फॉर्मेशन मिले, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगी, आप उतना अच्छा डिसीजन ले पाओगे। और आगे ऐसे ही सारे वीडियो, चाहे पोस्ट से रिलेटेड हो, कंप्यूटर टाइपिंग, सारे वीडियोस आपको मिलने वाले हैं। क्योंकि जो चीज़ें अभी देखो, हम लोगों ने सिलेक्शन लिया, सारे आप लोगों ने देखा होगा कि सब लोग सेलेक्टेड हैं। तो जो चीज़ें हमने फील करी उस टाइम हमें भी लगता था कि टाइम टेबल देखते हैं, जो लोग सेलेक्ट होते हैं वो लोग कैसा टाइम टेबल बनाते थे, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो वो सारी चीज़ें आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि टाइम टेबल का क्या रोल है। और शुरू करते हैं, वीडियो से ही समझेंगे। सबसे पहली चीज़ समझो आप कि साठ दिन हमारे पास हैं और साठ दिन में क्या करना है, डे वाइज हमें कैसे ब्रेक करना है, वो चीज़ समझनी है। मैं एक जनरल ओवरव्यू आपको दे रहा हूं कि एक जो टॉपर का मतलब एक जो सेलेक्टेड बंदा है वो क्या चीज़ें करता है। जैसे मेरा सिलेक्शन हुआ, मैं कैसे करता था, तो ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। हमें पहले देखना होता है कि आज दिन भर में हमें क्या क्या करना है। अपने चार सब्जेक्ट हैं, ये बात सबको पता है। तो एक होती है डे वाइज स्टडी, एक होती है task wise. Task wise study भी की है, मतलब उसमें क्या होता है कि फिर हम पूरा दिन मैथ ही पढ़ रहे हैं, पर वो एक बहुत अच्छे सिलेक्शन के लिए सही नहीं होता। मेरा एक्सपीरियंस उसको लेके सही नहीं, क्योंकि पता लगा पहले दिन तो आप खूब पढ़ रहे हो, फिर आगे दो चार दिन आप नहीं पढ़ रहे हो। एट लास्ट इंपॉर्टेंट जो है वो कंसिस्टेंसी है। तो कंसिस्टेंसी जो आती है वो एक अच्छे प्लान से ही आएगी कि आप एक रियलिस्टिक प्लान बनाओ, एक वो लॉजिकल प्लान बनाओ जिस पे आप फॉलो कर पाओ। तो आपके पास चार सब्जेक्ट हैं पढ़ने के लिए और मॉक, क्योंकि इसके बिना तो अब पेपर आ गया, अब उस पर कोई आप ये मत सोचो कि मॉक अभी नहीं बाद में देंगे। अब मैं नहीं कहूँगा, आपको पर डे एक मॉक अभी से देना है, कम से कम साठ मॉक तो आप दो, और ये टारगेट बना लो, इससे कम मॉक नहीं देने आपको अगर आपको सिलेक्शन लेना है, इसी बार लेना है, क्योंकि यही पैटर्न मेंस में है। अभी जब मेंस का आप मॉक दोगे तो ये जो तैयारी आप कर रहे हो यही ऐड हो जाएगी, सोच लो। तो आपको बस मेंस के टाइम रिवाइज करना होगा, practice करनी होगी और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो अब पहले देखो 24 आवर्स होते हैं अपने पास, ठीक है। 24 आवर्स में मैं देखूं तो 8 आवर्स की आपकी स्लीप हो गई, छः से आठ घंटे आप अपना पर्सनल लाइफ, बाकी सारे काम होते हैं उन सब में दे सकते हो, बाकी बचते हैं आठ से दस घंटे। ये आपको क्वालिटी स्टडी इसी को देनी है।
इतना आप डिसाइड कर लो। इतना ही अगर आप इससे कम भी होगा चलेगा, कोई इतना ज़रूरी नहीं है। हाँ, जितना पढ़ना है वो बहुत सही हो, मतलब उसमें भी बाकी डिस्ट्रैक्शन ना हो, फ़ोन हटा के रखना है, ऐसा नहीं कि मतलब पढ़ भी रहे फिर धीरे शॉर्ट्स भी देख रहे, तो वो सारी चीज़ें ना हो, ठीक है। तो 8 से 10 घंटे क्वालिटी टाइम हो आपके स्टडी का, उसको ब्रेक करके चलना है और डेली डेली लिखना है। लिखना कैसे मैं आपको समझाता हूँ। आपने एक बार डिसाइड कर लिया अपना स्लीप का टाइम, ऐसा नहीं कभी 2 बजे सो रहे कभी 10 बजे सो रहे, तो उससे क्या होता है आपका स्लीप जो साइकिल है वो भी बॉडी को नहीं पता चलता आप कैसे क्या कर रहे हो। तो या तो आप लेट नाइट स्टडी कर रहे हो, ठीक है, गुड है, अभी ये सिलेक्शन के टाइम सब चीज़ पॉसिबल है, बस सिलेक्शन ज़रूरी है। अभी आप कुछ भी करते हो, लेट नाइट स्टडी करते हो, सुबह उठ के करते हो, दोनों ठीक है, ठीक है। ऐसा कोई इसमें वो चीज़ नहीं कि मॉर्निंग में ही उठ के पढ़ना है, नहीं, जैसा आपको सूटेबल लगता है आप करो। अब लेकिन वो डिसाइड आप कर लो। डिसाइड का मतलब अगर 12 बजे सोना है तो फिर 12 बजे सोना है, तो 7 से 8 घंटे की मान लो आपने नींद ली तो 7 बजे मान लेते आप उठ गए 7 AM पे। तो सबसे पहले या तो आपको सोने से पहले अपना प्लान डिसाइड करना है, डे डिसाइड करना है, या आपको सुबह उठ के तुरंत पहले अपना डे डिसाइड करना है। कैसे मैं क्या करूं, जैसे मान लो मेरे पास 2 साइकिल मैं बना सकता हूं कि 2 बार में अपना डे हम फिनिश करेंगे, पहले 4 घंटे पढ़ लेते फिर 4 घंटे पढ़ लेंगे। आप ब्रेक हैं, ये सारी चीज़ें अपने लेवल पे डिसाइड करो। बहुत सारे लोग होंगे जिनकी जॉब होगी, बहुत सारे होंगे जिनको घर पे काम होता है, बहुत सारे जैसे जैसे मैं अपनी तैयारी के टाइम पढ़ाना भी पड़ता था, तो वो अपने हिसाब से डिसाइड करना पड़ता है। अब हमें क्या है, सुबह वो टॉपिक हम जल्दी से निपटा लेंगे जिनमें पढ़ने में एक तो थोड़ा बोरिंग भी लगता है और जिनमें मेहनत ज़्यादा लगती है, जो याद करने वाले पोर्शन है। तो जैसे current affair, static part, vocab हो गया, मॉक देना, जिनमें आपको लगता है कि ये चीज़ मतलब मुझसे नहीं होती है, इसमें प्रॉब्लम होती है। जैसे मुझे प्रॉब्लम होती थी कि करंट अफेयर पढ़ना बहुत मुझे सही नहीं लगता था, बहुत डेटा होता है, याद करना होता है, तो वो काम कोशिश करनी सुबह सुबह निपटा लें, क्योंकि जो बाद का टाइम आएगा उसमें हम मैथ रीजनिंग की practice कर सकते हैं या मैथ रीजनिंग की क्लासें ले सकते हैं। अब जिस टीचर को आप फॉलो कर रहे हो, अगर सुबह उसकी क्लासें हैं तो आप उस हिसाब से अपने डे को प्लान कर सकते हो। पर प्लानिंग होनी चाहिए, हर स्टेप में प्लानिंग होनी चाहिए, आपको उसी हिसाब से अपना दिन डिसाइड करना है। तो ऐसे एक पेपर ले लिया, इससे फ़ायदा क्या होता है, मतलब मुझे क्या फ़ायदा होता था, जैसे मैंने लिख लिया कि 7 से 8 में <coughs> मान लो वोकैब करूँगा, फिर मान लो 10 से 12 मैं मॉक दूंगा, उसका एनालाइज करूँगा, मान लो फिर 12 से 1 मैं मैथ्स कर रहा हूँ। उससे क्या होता था, ये चीज़ मेरे दिमाग में जो बैठ जाती थी पूरे दिन के लिए, तो मुझे दिन भर सोचना नहीं पड़ता था। आप लोग ये चीज़ समझ नहीं पा रहे हो, होता क्या है कि अगर हमारा दिमाग बहुत चीज़ें सोचेगा, बहुत सारी चीज़ें मतलब ऐसे प्लान करेगा, तो उससे प्रॉब्लम क्या होती है कि हम दिमाग में अननेसेसरी उसमें बोझ डालते हैं।
और जब हम प्लान कर लेते हैं तो उसको एक स्ट्रक्चर पता हो जाता है, उसमें एक इमेज क्लियर हो जाती है कि हाँ ऐसे ऐसे करना है, और वैसे ही वो फिर दिन भर काम करता रहेगा। शाम को हम एनालाइज कर लेंगे कि आज हमने कितनी देर पढ़ा, क्या पढ़ा, कैसे पढ़ा। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, एनालाइज करते जाना है, इम्प्रूव करते जाना है। और बहुत आपको देखो मॉक ही मेन है। मॉक में जब आपको स्कोर बढ़ता हुआ दिखेगा तो आपको खुद रियलाइज होगा कि मैं जो कर रहा हूँ वो सही है। और यही थोड़े थोड़े स्टेप जब लोगे छोटे छोटे, तो यही आपके बहुत ज़्यादा स्कोर मैथ में मतलब मॉक में इम्प्रूव कर देंगे। ओके, तो हमें ऐसे ही अपना क्या करना है, दिन को ऐसे शेड्यूल कर लेना है। मैंने आपको बता दिया सब्जेक्ट वाइज आप ब्रेक कर सकते हो। बाकी स्ट्रेटजी वीडियो जो मैंने पहले बताई थी, जो चीज़ मैंने एक बार बता दी वो सही है एकदम, ठीक है, क्योंकि वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस पे है। अभी मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ, क्योंकि अभी देखो जब सिलेक्शन हुआ मेरा 22 में, मतलब फाइनल हुआ, तो उससे अब ज़्यादा चीज़ें मैं आप, आपको मतलब कमिटमेंट के साथ भी बोल सकता हूँ कि हाँ ये चीज़ें काम करती हैं। और छियालीस सौ ग्रेड पे मैं जॉब लेना, तो उससे अब इतना बड़ा टारगेट भी होगा अगर आपका, तो वो अचीव हो जाएगा, ठीक है। तैयारी सेम होती है, तो जिन लोगों को भी ये लगता है कि मतलब टाइम टेबल मैं नहीं बनाता हूँ, ऐसे ही पढ़ लूँगा, तो भाई मेरी तो रिक्वेस्ट ही यही रहेगी कि आप टाइम टेबल बनाओ। इवन कोई भी टॉपर होगा, कोई भी टीचर होगा अच्छा, तो वो यही सजेस्ट करेगा कि आप एक स्ट्रक्चर्ड वे में टाइम अपना मतलब डिसाइड करो कब क्या पढ़ना है और उसी हिसाब से अपनी स्टडी करो, क्योंकि वही एक लॉजिकल और प्लान्ड में प्लान्ड वे में स्टडी होगी और उसी से आपको रिजल्ट मिलेगा। तो I hope आपको समझ आया होगा। मैं आपको कुछ इमेजेस भी शेयर कर दूंगा जैसे मैं बनाता था, पर उन चीज़ों का कोई मतलब नहीं है। मेरे पास बहुत सारी फ़ोटोज़ हैं जब मैं मतलब बनाता था, जैसे कि बोर्ड मैंने ले रखा था। आप ऐसे एक वाइट बोर्ड भी रख सकते हो, छोटा वाइट बोर्ड भी रख सकते हो, क्योंकि जब हम लोग मार्कर से लिखते हैं बड़ा बड़ा तो और मतलब इंटरेस्ट आता है और चीज़ें क्लियर होती हैं। तो जैसे मैं लिख लेता था ऐसे मैथ, रीजनिंग, मैंने आपको स्ट्रैटेजी वीडियो में एक टाइम लाइन का कॉन्सेप्ट भी बताया था कि हमें 60 डेज को ऐसे टाइम में ब्रेक करके चलना है। ये 60 डेज हैं तो इनको हम ब्रेक कर सकते हैं ऐसे कि हम किस मंथ में कितने दिन में क्या कर सकते हैं। कैलेंडर आप ऐसे रख सकते हो जिसमें डेट्स ऐसे लिख सकते हो, उनको ऐसे कट कर सकते हो। ये सारी चीज़ें क्या है, काम करती हैं। तो इस वीडियो का पर्पज़ यही है, आप इसकी इम्पोर्टेंस को समझो, और चाहे फिर कोई भी हो, जो भी सिलेक्शन लेता है इन सब चीज़ों को कहीं ना कहीं वो कभी ना कभी फॉलो करता है और उसको फ़ायदा मिलता है। मुझे फ़ायदा मिला, मेरा पीओ के पोस्ट पे सिलेक्शन हुआ, तो वो चीज़ है, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि आपको भी फ़ायदा करेगी। आप इस चीज़ को अपने डेली बेसिस, क्योंकि अभी आप शुरू करोगे ना, मैं ज़्यादा डिटेल में क्यों नहीं बता रहा, क्योंकि हर किसी बच्चे की जो अपनी स्ट्रेंथ है, अपनी वीकनेस है। लेकिन आप जब करना शुरू करोगे चार पाँच दिन बाद आपको खुद ही पता चल जाएगा कि अच्छा मुझे ऐसे प्लान बनाना चाहिए, ऐसे मैं ज़्यादा पढ़ पा रहा हूँ। तो करो ज़रूर आप इसको। अभी चार पाँच दिन आप एक ट्रायल के वे में करो, अपना स्लीप टाइम डिसाइड करो, जैसा मैंने बोला, हर चीज़ का आप डिसाइड करके चलो। आपको कितनी देर खेलना है, कितनी देर बुक पढ़ना है, मूवी देखनी, फ़ोन चलाना है, हर चीज़ आप डिसाइड करके चलो, क्योंकि आप जो एग्ज़ाम देने जा रहे हो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम है और उस हिसाब से कि नंबर ऑफ जो कैंडिडेट्स हैं वो ज़्यादा है। ऐसा नहीं कि बहुत टफ है, मैं टफ नहीं बोला, मैं बड़ा एग्ज़ाम बोल रहा हूँ। तो आपको मेहनत भी उसी हिसाब से करनी पड़ेगी और एक सही वे में आप मेहनत करोगे तो हम लोगों के जैसे आप भी सिलेक्शन लोगे और डेफिनेटली एक अच्छा स्कोर करोगे, अच्छी रैंक पाओगे। तो I hope आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखोगे, क्योंकि हम जो पढ़ा रहे हैं, ऐसा नहीं कि हम पढ़ा दिया बाकी आप कुछ भी करो, ऐसा नहीं है। जब हम पढ़ा रहे हैं तो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ पढ़ा रहे हैं, आपको सिलेक्शन भी दिलाएंगे, सिलेक्शन आप लोगे और लास्ट स्टेप तक आपके साथ रहेंगे, चाहे वो प्रेफरेंस भरना हो, चाहे आपको कंप्यूटर टाइपिंग, कहीं पे भी दिक्कत होगी आपकी हेल्प करेंगे। आप कमेंट करके बताओ आपको और क्या-क्या दिक्कत है, बेसिक से अगर कोई चीज़ पढ़नी है वो सारी चीज़ें आप बताओ। सब कुछ यूट्यूब में फ्री है, आप लोगों को बस बताना है, सपोर्ट करना है, चैनल को शेयर करना है और लोगों तक जिनको ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग समझोगे I hope, और इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। बाकी आगे किसी वीडियो में हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। मैथ आप पढ़ते रहो, मैथ में वन शॉट सीरीज जिसमें कॉन्सेप्ट की कोशिश कर रहा हूँ, कॉन्सेप्ट पढ़ा दूँ आपको, और practice के लिए मैं और आ, कोशिश करूंगा जहां पे हम 25 क्वेश्चन की practice कर रहे होंगे, क्योंकि अब मुझे लग रहा है बहुत टाइम नहीं है, 60 दिन अभी ऐसे ही निकल जाएंगे। अभी हम लोग तीन महीने तीन महीने कर रहे थे, अब दो महीने बचे, एक महीना कहाँ निकल गया पता नहीं चला, ऐसे ये दो महीने भी निकल जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो अब मैं practice मैथ की शुरू कर दूंगा जिसमें आपको 25 क्वेश्चन, 15 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन जो एकदम इंपॉर्टेंट है वो आप करोगे और आपका स्कोर इंप्रूव होगा, सिलेक्शन भी आप लोगे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, गुड बाय।